शाम का समय था लोधो प्रसाद की जवान मामी लोधो प्रसाद के पास फोन लगा कर कहने लगी क्या बात है लोधो प्रसाद जो आजकल तुम हमारे पास फोन नहीं लगा रहे हो लगता है कि जब से तुम्हारी शादी तय हुई है तब से तुम मुझे भूली गए हो तो वे क कहने लगा ऐसी कोई बात नहीं है मामी जी बस मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था इसलिए मैं आपके पास फोन नहीं लगा पाया जिसके बाद उसकी जवान मामी चंद्रावती मुस्कराते हुए बॉली अच्छा ठीक है तुम टेशन मत लो और जल्दी से तयार होकर हमारे खर आज आओ क्योंकि आज तुम्हारे मामा घर पर नहीं है किसी काम से वे इह बाहर गये हुए हैं इसलिए आज मौका बहुत ही अच्छा है अब जैसे ही इस तरह की बातें लोधो प्रसाद अपनी जवान मामी के मुझ से सुना तो वे मन ही मन बहुत खुश हुआ और मुस से मिलने उसके घर के लिए टवाना हो गया नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे एसे अपले यूट्यूब चैनल में तह दिल से स्वागत है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों की पास शेयर की जैसा आप उचित समझा जिसके बाद उसकी मामी चाय और नमकीन लेकर वापस उसके पास आई और बगल में बैट कर मुस्कराते हुए प्यार भरी बातें करने लगी प्यार भरी बातें करने के दोरान अचानक लोधो प्रसाद इतना काम उख हो गया कि वे इंडेर ना करते हुए तुरंट अपनी जवान खूबसुरत मामी चंद्रावती को बाहों में भर लिया और अबैद संबंद बनाने के लिए उत्ते जित करने लगा तभी उसकी मामी उसके होच्चो पर किस करते हुए उससे अलग हो गई और मुस्कराते हुए बॉली अभी नहीं रात में क् सबर रखो क्यूंकि सबर कफर बहुत ही मीठा होता है ये कहकर चंद्रावती वहां से वापस अपने रूम में चली आई और रात होने का इंतनर करने लगी अब इधर धीरे धीरे समय बीता गया और रात हो गई परिवार के सभी लोग खाना पानी खाकर अपने बिस्तर पर कर लेट गए उधर लोधो प्रसाग की जवान मामी लोधो प्रसाग से मिलने के लिए उसका बिस्तर अपने रूम की बगल वाले रूम में लगा दिया और वहां से वापस आकर अपने बिस्तर पर लेट गई अब इधर जैसे ही रात के बार है बजे परिवार के सभी लोग अपने बिस्तर पर सोए तो लोधो प्रसाग की जवान मामी मौका देखकर लोधो प्रसाग की रूम में पहुँच गई फिर क्या था दोनों एक दूसरे से नागिन की तरह लेपट कर शारिडिक संबंद बनाने लगे इस बीच अवैद संबंद बनाने के दोरान अचानक ल ओधो प्रसाग की छोटी मामी संजु देवी को लगुशन का लग गई जिसकी बाद वेह अपने बिस्तर से उठकर बाथ रूम की तरफ जाने लगी तभी उन्हें जेठानी के रूम की बगल वाले रूम से कुछ अजीबोगरी आवाजें सुनाई दे आवाजें सुनकर वे चल रहा हो यह सूचकर संजु तुरंत बाथ रूम से वापस उसके रूम की बगल वाले रूम के पास पहुँच गई और खिरकी से जांक कर देखी तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई वेह देखी के हमारी जेठानी अपने ही भाजे के साथ मजे से शारिडिक सुक्राप कर रही है लेकिन वेह कुछ नहीं बोली और चुपचाप खड़ी होकर अंदर का नजारा देखने लगी अब जैसे ही कुछ देर तक कमरे के अंदर का नजारा देखी तो उसके भी मन के अंदर लोधो प्रसाद के प्रतिवासना जाग गई लेकिन वेह कुछ नहीं बोली और भाजे लोधो प्रसाद से मिलने के लिए व्याकुल हो गई लेकिन क्या करें बेचारी जो उसकी जेठानी अंदर थी और पती भी कई महीनों से प्रदेश में था इसलिए वे मन मार कर वापस अपने रूम में चली आई और जेठानी को उसके रूम में जाने का इंतुहर करने अब इधर जैसे ही संजु की जेठानी चंद्रावती अवैद संबंद बनाकर शांत होई और अपने रूम में गई तो मौका देखकर दबेपाउंड लोधो प्रसाद की छोटी मामी लोधो प्रसाद से मिलने के लिए उसके रूम में पहुँच गई और कमरे का लाइट अमन शांत नहीं हुआ क्या लगता है मामा जी आपको कोश नहीं कर पाते हैं चलो कोई बात नहीं है मैं आपको आज खोश कर देता हूँ ये कह कर लोधो प्रसाद छोटी मामी को बड़ी मामी समझ कर फिर से 62 करने लगा कुछ देर बैद संबंद बनाने के बाद जब दोनो शांत हुए तो संजू चाला की दिखाते हुए वहां से वापस अपने रूम में आने लगी कमरी में आने के दोरान अचानक उसकी जेठानी चंद्रावती ने उसे देख लिया जिसकी बाद दोनों की बीच विवाद शुरू हो गया विवाद बढ़ता देख लोधो प्रसा वहां से वापस अपने घर चला आया तो देखा दोस्तों आपनी आजकल समाज में इस तरह की घटनाई अक्सर सुनने को मिल रही है इसलिए आप प्राधीक मान सिक्ता को समझें और सतर्क रहें अपने परिवार को सुरक्षित